हेलो दोस्तों, अगर आप किसी इंडस्ट्री में जॉब करते हैं तो आपको पीएलसी की वायरिंग के बारे में बहुत ही अच्छी नॉलेज होनी चाहिए। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम आज पीएलसी की वायरिंग के बारे में ही जानेंगे, क्योंकि पिछली वीडियोस में काफ़ी लोगों ने मुझे कमेंट करके बताया था कि सर पीएलसी की वायरिंग के बारे में कोई वीडियो बनाइए। तो फ्रेंड्स, देर ना करते हुए चलिए शुरू करते हैं पीएलसी की वायरिंग कैसे करी जाती है। देखिए, इंडस्ट्रीज़ में ज़्यादातर हमें दो प्रकार की पीएलसी मिलती है, कॉम्पैक्ट और मॉड्यूलर। देखिए, जो कॉम्पैक्ट पीएलसी होती है वह स्मॉल फिक्स और स्मॉल ऑटोमेशन के लिए प्रयोग करी जाती है, और जो मॉड्यूलर पीएलसी होती है वह हाई ऑटोमेशन, और इसमें क्या होता है, हम इनपुट आउटपुट्स की संख्या को बढ़ा सकते हैं। अब पीएलसी की वायरिंग करने के लिए हमें पता होना चाहिए कि पीएलसी के इनपुट्स क्या होते हैं, पीएलसी के आउटपुट्स क्या होते हैं। देखिए, पीएलसी के जो इनपुट होते हैं वह NONC switch, limit switch, PNP sensor और लेवल सेंसर, और भी ज़्यादा जो सेंसर्स होते हैं वह सब पीएलसी के इनपुट्स के लिए प्रयोग करे जाते हैं। अब पीएलसी के आउटपुट क्या होते हैं, जैसे कि motor, solenoid valve, speaker and lights etcetera, ये सब क्या होते हैं, पीएलसी के आउटपुट होते हैं। पहले क्या है, पीएलसी इनपुट से इनपुट डिवाइसेस या फिर इनपुट स्विचेस द्वारा इनपुट लेता है और फिर आउटपुट अपने किसी रिले को या मोटर को या फिर सोलेनॉइड वाल्व को देता है। अब इनकी वायरिंग कैसे होगी, मेन टॉपिक ये है कि वायरिंग कैसे करी जाती है। मान लीजिए आपके पास एक पीएलसी है जो मैंने यहाँ पे ड्रॉ कर रखी है, ये इसका इनपुट मॉड्यूल है, ये इसका इनपुट मॉड्यूल हो गया पूरा, और ये है इसका आउटपुट मॉड्यूल। ओके, ये जितना भी आउटपुट मॉड्यूल के टर्मिनल है और ये इनपुट मॉड्यूल के टर्मिनल है। तो हमने क्या बताया था कि इनपुट मॉड्यूल में हम इनपुट्स को कनेक्ट कराते हैं और आउटपुट मॉड्यूल में हम आउटपुट्स को कनेक्ट कराते हैं। देखिए, इनपुट मॉड्यूल में क्या है, यहाँ पर मैंने चौदह इनपुट टर्मिनल ही दिखा रखे हैं। मान लीजिए आपको क्या है, एक मोटर को ऑन कराना है अपनी पीएलसी के द्वारा, एक कमांड देनी है और वह इंटरलॉकिंग करते हो आपकी मोटर को चला दे, तो कैसे बनाएंगे। देखिए, आपके पास मान लीजिए एक पुश बटन है, एनओ पुश बटन है, उसको आपने क्या है चौबीस वोल्टेज सप्लाई ली और उसको एनओ पुश बटन के इनपुट में ले जाकर एनओ पुश बटन के आउटपुट से निकालते हुए तीन नंबर पीएलसी के इनपुट मॉड्यूल पर दे दिया। अब एक और इनपुट है, उसमें इंटरलॉकिंग कर रखी है हमने लिमिट स्विच के साथ, जो कि लिमिट स्विच का जो है <clears throat> वो एनओ पॉइंट पर हमने 24 वोल्टेज दिया और एनओ पॉइंट से 24 वोल्टेज निकालने के बाद पीएलसी मॉड्यूल के 11 नंबर पर हमने इसको दे दिया। तो जैसे ही पीएलसी को ये दोनों सिग्नल एनसी हो जाएंगे तो पीएलसी आउटपुट निकालना चाहिए आउटपुट मॉड्यूल के थ्रू। अब आउटपुट मॉड्यूल से हमने क्या है, छः नंबर टर्मिनल से एक आउटपुट निकला है जो कि मोटर की जो मोटर का जो कॉन्टेक्टर होता है उसकी रिले को जा रहा है, जो कि रिले को जाएगा और दूसरा पॉइंट जो होता है रिले का, एक ए वन को चला गया, क्या हमारा इधर से भी 24 वोल्टेज ही निकलेगा, जो रिले के ए वन को चला गया और ए टू से हमने ज़ीरो वोल्टेज कनेक्ट कर रखा है पहले से ही। तो क्या है, जैसे ही यहाँ पर छः नंबर आएगा आउटपुट, हमारी रिले ऑन हो जाएगी और रिले से जुड़ा हुआ कॉन्टेक्टर ऑन होगा, जिससे कि हमारी मोटर चलने लगेगी। ये था हमारा वायरिंग कैसे हो रहा है। तो उम्मीद करता हूँ वायरिंग तो अब आपको समझ में आ गई होगी, लेकिन ये वर्क कैसे करता है, इसके लिए हम कंप्यूटर में प्रोग्राम कैसे बनाते हैं, तो अब प्रोग्राम को जान लेते हैं। देखिए ये क्या है, ये जो है ये हमने प्रोग्राम बना रखा है कंप्यूटर में, जिस तरीके से प्रोग्राम होता है इसको बोलते हैं रेल्स। ये जो दो लाइनें होती हैं इनके बीच में ही प्रोग्राम लिखा जाता है, ड्रॉ करा जाता है। तो ये होता है रंग, जो कि हमेशा लेफ्ट से राइट की ओर चलता है रंग। तो क्या है, हमने सबसे पहले एक इनपुट एनओ लगा रखा है जो कि आई जीरो थ्री, हमने यहाँ पे एड्रेस दे दिया, मतलब कि इनपुट मॉड्यूल के क्या है जीरो थ्री पर आ रहा है आई जीरो थ्री इनपुट एक, तो हमने इनपुट दे दिया है कि भैया जो एनओ है ये आई जीरो थ्री का आपको यूज़ करना है। और आई जीरो इलेवन ये क्या है, इलेवन जो है ये लिमिट स्विच का इनपुट है, और आउटपुट जीरो सिक्स जो है वो आपके रिले को आउटपुट देगा। मतलब ये काम कैसे करेगा आप देखिए समझते हैं। जैसे ही ये एनओ स्विच को कोई दबाएगा, मतलब कि ये एनसी हो जाएगा, और आई जीरो इलेवन एन ये भी एनसी हो जाएगा, तब हमें आउटपुट मिल जाएगा। आउटपुट क्या है, ये रिले है, रिले क्या है ऑन हो जाएगी। तो इस तरह से हमारी मोटर चल जाएगी। तो प्रोग्राम कुछ इस तरह से बनता है। ये काफ़ी प्रोग्राम अगर ज़्यादा बड़ा है तो इसको हम नीचे इस तरह से और ज़्यादा इसको बढ़ा सकते हैं, और जितने चाहें उतने आउटपुट्स इसमें कनेक्ट करवा सकते हैं। कुछ इस तरह से प्रोग्राम नीचे बढ़ता जाता है। तो फ्रेंड्स ये थी हमारी पीएलसी की वायरिंग। उम्मीद करता हूँ कि आपको कुछ ना कुछ जानकारी जरूर मिली होगी इस वीडियो से। तो फ्रेंड्स इसी तरह के इलेक्ट्रिकल की वीडियोस को देखने के लिए चैनल को लाइक, कमेंट एंड सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद, जय हिंद।